नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि मानहानि क्या है। तो दोस्तों, किसी भी व्यक्ति की प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाना मानहानि की श्रेणी में आता है। समाज में हर व्यक्ति को अपनी पूंजी की तरह कम या अधिक ख्याति को रखने का सुचारू रूप से कानूनी अधिकार है, जिसे बाधित नहीं किया जा सकता, इसलिए यह अबाधित अधिकार है। मानहानि के उत्तरदायित्व व्यक्ति इस आधार पर नहीं बच सकता है कि उसका इरादा बदनाम करने का नहीं था या उसकी नीयत वादी को बदनाम करने का नहीं था। तो आपको बता दें कि मानहानि के निम्नलिखित आधार हो सकते हैं। पहला, वक्तव्य को आवश्यक रूप से मानहानिजनक होना चाहिए। वक्तव्य में वादी का आवश्यक रूप से उल्लेख होना चाहिए। वक्तव्य को आवश्यक रूप से झूठा होना चाहिए। दोस्तों, मानहानि अपराध के तत्व निम्नलिखित हो सकते हैं। किसी भी व्यक्ति के बारे में कोई दोषारोपण या उसका प्रकाशन करना, ऐसा दोषारोपण आवश्यक रूप से निम्न हो सकता है। शब्दों को बोलकर, संकेत से, दृष्टिगत प्रश्न द्वारा, चित्र या अभिनय से। कोई लांछन कष्ट पहुंचाने के इरादे से किया गया हो या जानबूझकर ऐसा मानने का कारण हो कि इससे जिस व्यक्ति के बारे में यह किया गया है उसकी गरिमा को ठेस पहुंचे। आप किसी को लांछन नहीं लगा सकते। उस व्यक्ति के जात या उसकी आजीविका के संबंध में उसके सील को ना गिराएं। और आपको बता दें, नैतिक एवं बौद्धिक स्वरूप में भी लांछन मानहानि के श्रेणी में आ सकता है। पीड़ित व्यक्ति को नीचा दिखाना, जैसा कि नारी के सतीत्व पर लांछन लगाना, किसी को किसी की अवैध संतान कहना, किसी को धोखेबाज, झूठा, काला धंधा करने वाला कहना, किसी को भ्रष्ट, पापी, बेईमान कहना, मंत्रियों पर भ्रष्टाचार और भाई भतीजावाद का दोष लगाना लांछन है, जो मानहानि का कारण हो सकता है। और वहीं इसके विपरीत किसी को अशिष्ट, अभद्र, चिड़चिड़ा, अव्यवस्थित, पिछड़ा एवं अनाड़ी कहना लांछन की श्रेणी में नहीं आता है। किसी वैदिक ब्राह्मण से यह कहना कि वह धर्मशास्त्रों से अनभिज्ञ है, किसी को कोरी चमार कहना उसकी जात के संबंध में लांछन लगाना है। और साख को गिराने वाला लांछन, तो इसमें क्या होता है हम आपको बता दें। चार गायकों की एक सूची में एक प्रसिद्ध गायिका का नाम चार गायकों की सूची में एक प्रसिद्ध गायिका का नाम तीसरे स्थान पर समाचार पत्रों में छापा गया। वह यह सिद्ध करने में सफल हो गई कि ऐसी सूची में बीच का स्थान छोटे दर्जे के गायक को दिया जाता है और उसका नंबर तो पहले पे आता है, तो इसको लांछन नहीं माना जाता है। यदि वह सिद्ध करने में सफल हो गई कि इससे समाचार पत्र ने जानबूझकर बेइज्जत किया है तो यह लांछन की कोटि में भी आ सकता है। मानहानि के लिए दंड। तो हम आपको बता दें कि निम्नलिखित धाराओं में मानहानि हेतु दंड देने का प्रावधान है। आईपीसी के सेक्शन 500 के अनुसार यदि कोई व्यक्ति किसी की मानहानि करता है तो उसे आईपीसी की धारा 500 के अंतर्गत दो वर्ष की अवधि तक सादा कारावास या अर्थदंड दोनों दिए जा सकते हैं। वहीं धारा 501 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति मानहानिकारक सामग्री छापता है, यह जानते हुए भी कि यह अपकृत्य है या मानहानि का विषय हो सकता है, तो अधिकतम दो वर्ष का सादा कारावास या अर्थदंड या दोनों प्रकार के दंड से दंडित किया जाता है। वहीं धारा 502 के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति जानबूझकर मुद्रित मानहानि सामग्री को बेचता है या बिक्री के लिए देता है तो उसे भी अधिकतम दो वर्ष का कारावास या अर्थदंड या दोनों प्रकार के दंड से दंडित किया जा सकता है।
किसी भी व्यक्ति को आप जो है मानहानि से बचने के लिए लगाया गया आरोप सद्भावना पूर्वक होना चाहिए। कुल मिलाकर आप किसी को ऊपर लांछन लगाने से पहले उसमें जाँच कर लेनी चाहिए सावधानी पूर्वक और उससे संतुष्ट हो गया, हो जाना चाहिए। यहाँ पर जन कल्याण का प्रश्न तथ्यात्मक प्रश्न है। सद्भावना को परखने के लिए उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित बातों पर ध्यान देने की आवश्यकता बताई है। परिस्थितियाँ, दुर्भावना की कमी, लांछन के पूर्व की गई जाँच।